studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोगों को याद है, पर कोविड के जस्ट पहले 2020 के जस्ट पहले CAA के बारे में कितना चर्चा हुआ था देश के अंदर, citizenship amendment act. I am sure कि आपने शाहीन बाग का प्रोटेस्ट तो सुना ही होगा, उसके बारे में जाना होगा। तो ये सारी चीजें सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर थी, लेकिन मैं आपको बता दूं पिछले 4 सालों से इसके बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं हो रही थी, लेकिन अचानक से यहां पर बताया जा रहा है कि चुनाव के जस्ट पहले जो सरकार है वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू करने वाली है। वैसे मैं आपको बता दूं ये जो कानून है वो ऑलरेडी पार्लियामेंट के द्वारा पास किया जा चुका है, लेकिन इसका अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया था। लेकिन ये आप देख सकते हो, CAA to be implemented across India in 7 days, claims union minister Shantanu Thakur. तो इसी के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा शुरुआत से लेकर अभी तक क्या हुआ है, CAA एग्जैक्टली है क्या, क्या इसका इंप्लीकेशन होगा, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आज से हमारा फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है यूपीएससी का, मतलब कि एक ऐसा बैच जिसके अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ सिंगल बैच में मिल जाएगा, आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे कि पर्सनल मेंटरशिप आपको इसके अंदर मिलता है, टेस्ट सीरीज मिलता है और भी कई सारे फीचर्स आप देख सकते हो। इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है आपको कोड ANKITLIVE चेकआउट के दौरान, ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, खबर क्या आई है। देखिए union minister Shantanu Thakur, basically मैं आपको बताऊं तो मिनिस्टर फॉर स्टेट हैं ये, related to ministry of port, ठीक है, उनके द्वारा क्लेम किया गया है कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है ये अगले 7 दिन के अंदर इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा। बेसिकली क्या है कि वेस्ट बंगाल के अंदर ये आप डिस्ट्रिक्ट देख सकते हो नॉर्थ 24 परगना, ये बांग्लादेश के साथ बॉर्डर जुड़ता है, तो यहां पर पब्लिक गैदरिंग को एड्रेस कर रहे थे और इसी के दौरान यहां पर उन्होंने कह दिया I can guarantee that in the next 7 days not just in West Bengal but across India CAA will be implemented. साथ ही साथ यहां पर हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उनका भी कुछ बयान आया था इससे रिलेटेड, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उसके पहले CAA के बारे में जल्दी से एक बार देख लेते हैं। देखो जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लाई थी सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार, उनका यह बेसिकली कहना था कि इंडियन नेशनैलिटी दिया जाएगा उन परसिक्यूटेड नॉन मुस्लिम माइग्रेंट्स को। बेसिकली शॉर्ट में मैं अगर आपको बताऊं तो भारत के जो दो पड़ोसी देश हैं, स्पेशली यहां पर पाकिस्तान आप देख रहे हो और ये हो गया बांग्लादेश, तो वहां पर जो नॉन मुस्लिम्स हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि जब देश डिवाइड हुआ था, पार्टीशन हुआ था, तो यहाँ पर जो पाकिस्तान बना था और पहले बांग्लादेश भी ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था, तो वो बेसिकली मजहब के तौर पर हुआ था, मतलब कि ये इस्लामिक कंट्री बना था, मुस्लिम्स के लिए बना था एक तरह से आप कह सकते हो। यहाँ पर पाकिस्तान और बांग्लादेश जब वो चाहते थे कि हम मुस्लिम्स के लिए अलग देश चाहते हैं, लेकिन इसकी वजह से क्या हुआ, वहां पर जो नॉन मुस्लिम रहते थे, इनफैक्ट मैं आपको बता दूं 20% से ज्यादा नॉन मुस्लिम्स की आबादी थी पार्टीशन के समय पाकिस्तान के अंदर, जो आज के डेट में घटते घटते 2% तक आ पहुंची है। मतलब जो नॉन मुस्लिम्स हैं वहां पर, चाहे बुद्धिस्ट की बात करिए, हिंदूज की बात करिए, उनके साथ काफी सारा प्रोसिक्यूशंस हुआ है, जो कि उसकी वजह से क्या हुआ है कि ये लोग भारत के अंदर आने की कोशिश किए हैं और इस समय भारत में ऐसे बहुत सारे नॉन मुस्लिम्स हैं। तो यहां पर भारत सरकार ने यह निर्णय लिया कि जो नॉन मुस्लिम माइग्रेंट्स हैं, कौन-कौन, हिंदूज, सिख्स, जैन्स, बुद्धिस्ट, पारसीज और क्रिश्चियंस, जो कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये तीन देशों से जो आए हैं, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, उनको हम भारतीय नागरिकता प्रोवाइड करेंगे अगर वो 2014 के पहले पहले आ गए, मतलब 31 दिसंबर 2014 तक अगर वो भारत के अंदर एंटर कर दिए थे तो उनको ये सिटीजनशिप दे दिया जाएगा। I hope आपको ये चीज क्लियर हो गया होगा। और इसी को लेकर फाइनली क्या हुआ, पार्लियामेंट से दिसंबर 2019 में पास करा दिया जाता है। और उस समय आपको याद होगा प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने यहां पर साइन भी कर दिया था बिल के ऊपर और ये कानून बन गया था। लेकिन देखो, कानून बनना मतलब बिल के ऊपर साइन तो कर दिया, लेकिन सरकार ने नोटिफाई नहीं किया अभी तक, इससे रिलेटेड रूल्स अभी तक नहीं निकाले। फॉर एग्जाम्पल आपको पता होगा अभी जो लास्ट पार्लियामेंट सेशन था उसमें जो थ्री क्रिमिनल कोर्ट्स थे, जो थ्री क्रिमिनल बिल्स लाई थी सरकार आईपीसी और इन सबको रिप्लेस करने के लिए, तो वो भी पास हो चुका है, लेकिन अभी तक उसको नोटिफाई नहीं किया गया। उसी प्रकार से 2019 में ये जो पास हुआ था उसको अभी तक नोटिफाई नहीं किया गया है। लेकिन जब ये पास हुआ था तो इसको लेकर देश के कई हिस्सों में प्रोटेस्ट देखने को मिला था। और मैं आपको बता दूं कई जाने गई थी, 100 से ज्यादा जाने गई थी इसके अंदर, ऐसा बताया जाता है। इनफैक्ट सबसे जो, सबसे ज्यादा जो फेमस एक प्रोटेस्ट देखने को मिला था दिल्ली के अंदर शाहीन बाग में, और इसके अलावा आसाम के गुवाहाटी में भी बड़े स्तर पर प्रोटेस्ट देखा गया था। लेकिन क्या होता है कि उसके जस्ट बाद जो है कोविड का दौर स्टार्ट हो जाता है और आपको पता ही है कि सरकार लॉकडाउन वगैरह लगा दी थी। तो जब यहां पर लॉकडाउन वगैरह लगना स्टार्ट हुआ, कोविड फैला, तो ये जो पूरा प्रोटेस्ट था वो धीरे-धीरे खत्म हो गया और उसके बाद से लेकर अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिला सिटीजनशिप अमेंडमेंट को लेकर। मतलब कि सरकार ने नोटिफाई भी नहीं किया, इसको लेकर हल्की फुल्की चर्चा होती रहती थी, लेकिन कोई बड़ा चीज देखने को नहीं मिला। लेकिन इसी दौरान मैं आपको एक और चीज बता दूं, यहां पर सरकार ने एक और काम कर दिया, क्योंकि अभी तक सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू तो हुआ नहीं था, नोटिफिकेशन आया नहीं था, तो इसके पहले सरकार ने क्या किया, कुछ जो नॉन मुस्लिम्स रेफ्यूजीज भारत में रह रहे थे उनके एप्लीकेशंस को अप्रूव करने के लिए ये पावर कुछ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और होम सेक्रेटरीज को दे दिए। मतलब नौ ऐसे राज्य हैं, कौन-कौन से, गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और महाराष्ट्र। ये नौ ऐसे राज्य हैं जहां पर कुछ डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो नॉन मुस्लिम्स रह रहे थे, जो कि इन तीन जगहों से आए थे, मतलब पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए थे, तो उनको भारतीय नागरिकता दी जाए, वो पावर सरकार ने डायरेक्टली उनको दे दिया। तो ये भी साइड बाय साइड चल रहा था, ध्यान में रखिएगा। लेकिन अब हम बात करते हैं 2024 का जो इलेक्शन आ रहा है उसके पहले यहां पर क्या-क्या चीजें हो गई हैं। देखो, चार साढ़े चार साल तक तो इसके बारे में कोई बातचीत नहीं हुई। फिर अचानक से क्या होता है, पिछले साल ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को 2023 में जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उनकी तरफ से यह बयान आता है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को इंप्लीमेंट किया जाएगा and no one can stop it. उनका यह बड़ा बयान अभी जस्ट दो महीने पहले ही देखने को मिला था। और यहां पर होम मिनिस्टर ने अटैक भी किया था वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी के ऊपर और कहा कि ममता बनर्जी जो है वो अपीजमेंट की पॉलिटिक्स खेलती हैं, इन्फिल्ट्रेशन हो गया, करप्शन हो गया, पॉलिटिकल वायलेंस हो गया, इनके ऊपर राजनीति करती हैं, लेकिन हम CAA को इंप्लीमेंट करके रहेंगे, इसे कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन यह बयान आने के बाद भी अगर आप देखोगे तो दो महीने तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। मतलब अंटिल दिस मंथ, जब मैं आज ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो, तो अभी तक इसको लेकर फिर ज्यादा कुछ हुआ नहीं। लेकिन अल्टीमेटली आप कह सकते हैं यहां पर मीडिया के अंदर कुछ, कुछ रिपोर्ट आ रही थी, रिपोर्ट में बोला जा रहा था कि रूल्स वगैरह सब कुछ रेडी है, बस उसको नोटिफाई करना बाकी रह गया है। और इसी के तहत यहां पर अब आपको देखना होगा, कल जो बयान आया है यहां पर जो यूनियन मिनिस्टर का, आ, उनकी तरफ से, मतलब जो यूनियन मिनिस्टर है यहां पर शांतनु, वेस्ट बंगाल से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनकी तरफ से यह बयान आया। आप देख सकते हो, Ram Mandir has been inaugurated in Ayodhya and within the next seven days जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है यह भी इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा, सिर्फ वेस्ट बंगाल में नहीं पूरे भारत के अंदर। और ये जो बड़ा बयान आया और इसीलिए कल से इसके बारे में काफी चर्चा हो रही है। लेकिन मैं आपको बता दूं, यहां पर जो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी जी, उन्होंने भी इसको लेकर अटैक किया और उन्होंने भी कहा कि देखिए यहां पर जो बीजेपी है वो सिर्फ CAA CAA करती रहती है, सिर्फ वोट के लिए करती है, यहां पर कोई इसको लेकर किसी को लाभ नहीं होगा। वो भी ममता बनर्जी भी वेस्ट बंगाल के कूच बिहार में यहां पर लोगों को संबोधित कर रही थी, भाषण दे रही थी, तभी उन्होंने इसके बारे में कहा और साथ ही साथ कहा कि आप जो भी लोग हो, आप सभी लोग सिटीजन हो, मतलब आपको जितना भी स्कीम्स का फायदा है वो सभी लोगों को मिलता है, चाहे स्कॉलरशिप हो गया, फार्मर से रिलेटेड स्कीम हो गया, जितनी भी चीज़ें हैं वो हम आपको प्रोवाइड करते हैं। अगर आप सिटीजन नहीं होते तो आप आप वोट कैसे दे रहे होते? तो इसी की वजह से ममता बनर्जी ने उल्टा बीजेपी के ऊपर अटैक किया और कहा कि आप सिर्फ CAA CAA करते रहते हो, ये सिर्फ वोट के लिए आप लोग करते हैं और इसका कोई ऐसा लाभ नहीं होने वाला है, क्योंकि जिनको भी सिटीजनशिप मिलना चाहिए था वो ऑलरेडी मिल चुका है। खैर, अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार बीजेपी जब ये लेकर आई थी और कानून पास हो गया था तो चार साल में इसको इंप्लीमेंट क्यों नहीं किया गया, क्यों इसमें इतना ज्यादा डिले आया? देखो, कई सारे फैक्टर्स हैं। एक तो सबसे बड़ा फैक्टर यह हुआ कि जब यह कानून पास हुआ था तो सरकार ने शायद इतना बड़ा प्रोटेस्ट एक्सपेक्ट नहीं किया था। शाहीन बाग से लेकर अलग अलग हिस्से में यहां पर CAA को लेकर और स्पेशली nrc भी आपने सुना होगा, ठीक है, इन दोनों चीजों को लेकर काफी ज्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा था। फिर इसके साथ साथ क्या हुआ कि ये जो CAA का कानून है उसको लेकर पिटिशंस भी सुप्रीम कोर्ट में डाला गया था कि क्या ये वैलिड है कि नहीं, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं, क्योंकि यहां पर जो पेटिशनर्स थे उनका कहना था कि ये एक तरह से डिस्क्रिमिनेटरी है, क्योंकि जब नॉन मुस्लिम्स की बात कही जा रही है तो इसके अंदर रोहिंग्या म्यांमार, रोहिंग्या जो म्यांमार से जो रोहिंग्या है वो आ रहे हैं और वो मुस्लिम्स हैं, तो उनको क्यों नहीं इंक्लूड किया जा रहा है? क्योंकि भारत सरकार का तर्क ये था कि देखिए ये प्रोसिक्यूशन का मामला है, तो पिटिशनर ये कह रहे थे कि प्रोसिक्यूशन तो रोहिंग्याज भी हो रहे हैं, तो वो भी तो म्यांमार से आ रहे हैं भारत की तरफ, तो उनको भी आप सिटीजनशिप बनाइए। What about Tibetan Buddhist, इनको क्यों नहीं इंक्लूड किया गया? तो पिटिशनर्स ये सारे चीजों को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। अब देखना होगा आगे सुप्रीम कोर्ट का क्या चीजें आती हैं नहीं, बट ओवरऑल आप ये समझिए कि कई बार एक्सटेंशन किया गया है सिटीजनशिप अमेंडमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए, लेकिन फाइनली क्योंकि खुद यूनियन मिनिस्टर यहां पर यह बात कह रहे हैं कि अगले सात दिन में इसको लागू कर दिया जाएगा, तो मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है इसको लेकर नोटिफिकेशन आ जाए। लेकिन मैं आपको एक और चीज बता दूं, यहां पर जो प्रोसेस होने वाला है वो देखने वाली बात होगी, लेकिन ज्यादातर यही बताया जा रहा है कि यहां पर ऑनलाइन प्रोसेस होने वाला है। मान लो जो भी नॉन मुस्लिम्स हैं जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश से आए हैं, वो मोबाइल फोन से ही यहां पर एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। बस उनको यह बताना होगा कि वो 2014 के पहले कब आए थे, उनको कोई ट्रैवल डॉक्यूमेंट वगैरह भी देने की जरूरत नहीं है। ऐसा अभी अभी के लिए बताया जा रहा है मीडिया रिपोर्ट्स में कि इस तरह का प्रोसीजर होने वाला है। खैर दोस्तों, आपका क्या सोचना है इसको लेकर, क्या चुनाव के पहले इंप्लीमेंट होना चाहिए नहीं, क्या चीजें आप बता सकते हो मुझे कमेंट सेक्शन में। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है सिंगल सिटीजनशिप का भारत के अंदर, ये हमने कौन से देश से लिया है इन चारों में से? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।